गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार। आज का जो टॉपिक है वो cold chain सिस्टम है, शीत श्रृंखला प्रणाली, जिसके अंदर आप जानते हैं बच्चों, ये cold chain जिसके अंतर्गत वैक्सीनेशन को सुरक्षित रखा जाता है, जहां पे वैक्सीन बनाए जाते हैं और जहां यूज करना होता है उसके बीच में टेम्परेचर है उसको मेंटेन करके रखा जाता है। क्योंकि आप जानते हैं कि all type of the vaccine, vaccination या vaccine are the heat sensitive होते हैं। हीट के प्रति क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं। जैसे ही गर्मी वैक्सीन को मिलेगी तो उस कंडीशन में वैक्सीन है वो खराब हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे, उनका जो पावर है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से जहां से वैक्सीन बनाते हैं, जहां फैक्ट्री होती है, वहां से लेकर के ट्रांसपोर्ट तक और वहां से ट्रांसपोर्ट से लेकर के जहां पे यूज किया जाता है, जहां साइट, अ, पे यूज करेंगे, जहां पे दिया जाता है, तो वहां तक लाने ले जाने और वहां पे स्टोरेज के लिए एक cold chain का निर्माण किया गया है और यही क्या है, cold chain सिस्टम कहलाता है। अब आज के इस वीडियो के अंदर cold chain के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं cold chain क्या है, cold chain के अंदर कौन-कौन से इक्विपमेंट रहते हैं, क्या-क्या cold chain के अंदर देखने को मिलता है, उसके बारे में बात करेंगे। देखिएगा, राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम में प्रयुक्त टीके और ताप और प्रकाश के प्रति संवेदनशील होते हैं। कुछ टीके फ्रीजिंग, फ्रीजिंग मतलब बर्फ के अंदर के प्रति संवेदनशील होते हैं, मतलब बर्फ के अंदर रखोगे तो क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। निर्धारित तापमान, तापमान पर न रखने पर टीके असुरक्षित एवं प्रभावहीन हो जाते हैं। ये जो जितने भी टीके होते हैं उनके लिए एक प्रयुक्त टेम्परेचर का होना जरूरी है, और नहीं तो ये क्या हो जाएंगे, असुरक्षित हो जाएंगे, मतलब देने का कोई फायदा नहीं है। साथ ही साथ में उनका जो इफेक्ट है, प्रभाव है, वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, प्रभावहीन हो जाते हैं। एक बार टीकों के प्रभावहीन होने पर उन्हें पुनः प्रभावी बनाना संभव नहीं है। यदि मान लीजिए हीट के प्रति आया और उसके बाद में क्या हो गया और वो खराब हो गए, तो उनको वापस ठीक करना मुश्किल है, उनको वापस ठीक नहीं कर सकते। अतः टीकों को सुरक्षित और प्रभावी रखने हेतु इन्हें निर्माण के समय से लेकर के प्रयोग करने तक के लिए निर्धारित तापमान की आवश्यकता होती है। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि उनके प्रभाव है उनको खत्म ना हो, तो इनके लिए एक निर्धारित तापमान होता है, जहां से बनाया जाता है वहां से लेकर के जहां पे दिया जाता है वहां तक ये क्या करते हैं, एक टेम्परेचर को मेंटेन करके रखा जाता है ताकि क्या प्रभावी बनाया जा सके। ठीक है, टीकों के अपेक्षित और उचित तापमान पर रखने से, रखने की इस प्रणाली को cold chain सिस्टम कहते हैं, जिन्हें निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है। अब ये मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन बताया कि cold chain सिस्टम क्या होता है। अब बात करते हैं डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान रखना। डेफिनेशन के अंदर बात करते हैं कि उत्पादक स्थल स्थल से जहां पे बनता है, जहां पे बनता है वहां से लेकर के कहां पे बनेगा, फैक्ट्री के अंदर बनेगा। वहां से लेकर के उपयोग स्थल मतलब कहां पे दिया जाएगा, क्या साइट है, कहां पे देते हैं, जैसे कहीं फैक्ट्री के अंदर बना। उसके बाद में आप जानते हैं कि मान लीजिए कि कोई किसी स्टेट के अंदर बनता है, उसके बाद में स्टेट से बच्चों कहाँ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट में जाएगा। डिस्ट्रिक्ट के बाद में भी क्या जाएगा, फिर CSC, PSC, CSC, PSC, sub centre है ना, और घर घर तक टीका जाएगा। उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहां जाएगा। तो इस प्रकार से जहां पे बनता है वहां से लेकर के डिस्ट्रिक्ट है, सीएससी, पीएससी, सब सेंटर है या घर तक देने के लिए जाते हैं। तो क्या लिखा हुआ है, उत्पादन स्थल से लेकर के उपयोग स्थल तक अप-, अपेक्षित एवं उचित तापमान पर, अपेक्षित एंड उचित तापमान पर टीकों के परिवहन, टीकों के क्या है, ट्रांसपोर्टेशन, टीकों के ट्रांसपोर्टेशन, स्टोरेज, वितरण और उपयोग के सुव्यव-, सुव्यवस्थित तंत्र को शीत श्रृंखला कहा जाता है। अब बच्चों यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया होगा कि जहां से बनता है उत्पादन स्थल, उत्पादन प्लेस है ना, उत्पादन place, P L A C place, मतलब बोल सकते हैं फैक्ट्री के अंदर बनेगा, फैक्ट्री के अंदर बनता है, वहां से लेकर के जो उचित टेम्परेचर पे एक टेम्परेचर को मेंटेन रखना जरूरी है, उस टेम्परेचर पर उनका ट्रांसपोर्टेशन है ना, जहां से कहां से बना है वहां से लेकर के ट्रांसपोर्टेशन, कहां स्टोरेज होगा स्टोरेज, कहां डिस्ट्रीब्यूट होता है डिस्ट्रीब्यूशन, और उसका कहां यूटिलाइजेशन होगा, के सुव्यवस्थित तंत्र को क्या कहा जाता है, cold chain कहा जाता है। कोल्ड का मतलब होता है ठंडा या शीत, और चेन का मतलब होता है श्रृंखला, है ना। इस प्रकार से मैं कहूं कि जहां से फैक्ट्री से बनता है और जहां यूज करना होता है, इस वहां से लेकर के यूज करने के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसपोर्टेशन, स्टोरेज, सभी प्रकार की जहां जहां कंडीशन होगी है वहां पे क्या होना चाहिए, एक शीत श्रृंखला बनी हुई होनी जरूरी है। <coughs> मतलब टेम्परेचर है वो एक उचित टेम्परेचर का होना ज़रूरी होगा। तब क्या है कि वो जो वैक्सीन है वो सुरक्षित रहेंगे, वो प्रभावी रहेंगे, वो असुरक्षित नहीं रहेंगे, उनका प्रभाव बना रहेगा। तो इस प्रकार से इस प्रकार की होने वाली प्रक्रिया होती है, उसको बोलते हैं cold chain सिस्टम। ठीक है, तो cold chain के बारे में बच्चों आपको याद रखना है, कई बार एग्ज़ाम के अंदर देखने को मिलता है। शीत श्रृंखला की स्थापना एवं रख रखाव हेतु निम्न उपकरण काम में लिए जाते हैं। A usage of the equipment, कौन कौन से ऐसे इक्विपमेंट है जो यूज़ किया जाता है। देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं बच्चों, मैंने आपको बताया था कि cold chain एक ऐसी प्रक्रिया जिसके अंतर्गत क्या है, एक उचित टेम्परेचर है, लो टेम्परेचर पे क्या है, जहाँ से फैक्ट्री बनती है वहाँ से लेकर के जहाँ यूज़ करना है वहाँ पे क्या करते हैं, टेम्परेचर को मेंटेन करते हुए वैक्सीन को पहुँचाया जाता है, दिया जाता है, cold chain कहते हैं। इक्विपमेंट के बारे में बात करें, इक्विपमेंट के बारे में बात करते हैं, कौन कौन से इक्विपमेंट है वो यूज़ होते हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहले बात करते हैं वॉक इन फ्रीजर। फ्रीजर कक्ष होता है, वॉक इन फ्रीजर बड़े बड़े हॉल होते हैं, फ्रीजर कक्ष बोलते हैं जिनको। इनका उपयोग पोलियो वैक्सीन की बहुत अधिक मात्रा में भंडारण, है ना, पोलियो की वैक्सीन है जो सबसे ज्यादा यूज की जाती है, उसका स्टोरेज करने के लिए। और ये जो होता है वो राज्य लेवल पर फ्रो, फ्रोजन आइस पैक तैयार करने के लिए किया जाता है। ये लगभग माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तापमान की स्थिति बनाए रखते हैं। ये 16.5 एवं 32 घन मीटर के आकार में आते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों बात करें वॉक इन फ्रीजर के बारे में बात करते हैं, जिसके अंतर्गत क्या है, ये कहां पे होते हैं, ये स्टेट लेवल पे होते हैं, मतलब राज्य पे होते हैं, स्टेट लेवल पे होता है। क्या होता है, कौन सा equipment, walk in freezer, freezer कक्ष होते हैं, जैसे पोलियो जैसी वैक्सीन है, स्टोरेज भंडारण करने के लिए ये काम में लिया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों आपको वॉक इन फ्रीजर जिसके अंदर स्टेट लेवल पे होता है, ये आपको बच्चों ध्यान में रखना है। यदि मैं टेम्परेचर के बारे में बात करूँ तो इस प्रकार से वॉक इन फ्रीजर होता है, उनका टेम्परेचर यहाँ पे कितना मेंटेन होगा, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस रहेगा, माइनस में गया है। अब दूसरा इक्विपमेंट है walk in cooler. Walk in cooler के बारे में बात करते हैं, वॉक इन कूलर या walk in room, walk in cooler या वॉक इन रूम, हेडिंग डालिएगा वॉक इन कूलर। दूसरा इक्विपमेंट क्या है, वॉक इन कूलर, शीत कक्ष होते हैं, या वॉक इन कूलर की जगह बच्चों रूम लिख सकते हो।
इसका उपयोग राज्य और क्षेत्रीय संभागीय भंडारण गृहों में टीकों का बहुत बड़ी मात्रा में भंडारण हेतु किया जाता है। ये प्लस टू डिग्री सेल्सियस से प्लस एट डिग्री सेल्सियस तक का तापमान बनाए रखते हैं। ये 16.5 से लेकर के 32 घन मीटर के आकार में मिलते हैं। अब बच्चों इसके अंदर ये बताया गया है, आपको ये ध्यान रखना है कि वॉक इन रूम जो कहां पे होते हैं, ये होते हैं बच्चों रीजनल लेवल पे होता है। कहां पे होते हैं? रीजनल लेवल पे, रीजनल लेवल पर, रीजनल लेवल पे होते हैं। कुछ अपने स्टेट लेवल पे भी होते हैं। तो सबसे पहले वॉक इन फ्रीजर के बारे में बात किया था, वो स्टेट लेवल पे होते हैं। बड़े भंडारण के लिए वहां पे वॉक इन फ्रीजर का यूज किया जाता है। दूसरा है वॉक इन रूम, जिसके अंदर बड़े शीत कक्ष होते हैं जो रीजनल लेवल पे होते हैं। बच्चों रीजनल लेवल के अंदर कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं, वन टू थ्री, ठीक है। इन तीनों डिस्ट्रिक्ट को क्या देना होता है? सप्लाई किया जाता है। अब एक रीजनल लेवल पे क्या करते हैं, एक रीजनल लेवल बनाया जाता है और उस रीजनल लेवल से तीन डिस्ट्रिक्ट को क्या करते हैं, तीन से चार डिस्ट्रिक्ट को वहां से दवाई है वो वैक्सीन है वो क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे। तो इस प्रकार से वॉक इन रूम है जो रीजनल लेवल पे बनाया जाता है। तीन से चार डिस्ट्रिक्ट को वहां पे वैक्सीन है वो क्या करते हैं, वहां से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ में बच्चों आपको ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर टेम्परेचर के बारे में बात करते हैं वॉक इन रूम की, तो दो से आठ डिग्री प्लस के अंदर तापमान बनाए रखता है, ठीक है। वॉक इन कूलर राज्य और क्षेत्रीय स्तरों पर स्थापित किए जाते हैं, जहां चार से पांच जिलों के लिए टीकों का भंडारण किया जाता है। इसमें टीकों की तीन महीने तक की, आ, की आवश्यकता का भंडारण किया जाता है। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि रीजनल लेवल पे जो, अ, स्टोरेज वाला पार्ट्स होता है वो कितने जिलों को सप्लाई करता है। तीन से चार मैंने बच्चों बोला था, तीन से फोर बोला था, तो यहाँ पे लिखा है फोर से फाइव, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, रीजनल लेवल है जो उसमें इतने बड़े बड़े हॉल होते हैं जिसमें चार से पांच जिलों को वो क्या कर सकता है, तीन महीने की, कितने महीनों की, कितने महीनों का भंडारण किया जाता है, तीन महीनों तक की आवश्यकता का भंडारण किया जाता है। आप समझ लीजिएगा चार जिले पांच जिलों के लिए इतना बड़ा क्या किया जाता है, स्टोरेज का प्लांट बनाया जाता है, स्टोरेज किए जाते हैं।
और 25% अतिरिक्त स्टॉक भी रखा जाता है। देख लीजिएगा बच्चों, 25% स्टोरेज रखा जाता है। तो इस प्रकार से वॉक इन रूम या कूलर के अंदर बात करें तो ऐसी कंडीशन में रीजनल लेवल पे तैयार किए जाते हैं। तीन, चार से पांच जिले हैं वहां पे उनकी वैक्सीन सप्लाई होती है और तीन महीने का स्टॉक रहता है और 25% क्या होता है, एक्स्ट्रा स्टॉक भी वहां रखा जाता है ताकि कोई किसी को दिक्कत न हो। नेक्स्ट बात करते हैं डीप फ्रीजर के बारे में बात करते हैं। बच्चों आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े फ्रिज आते हैं जिसमें डीप फ्रीजर 300 लीटर का आता है, एक स्मॉल फ्रीजर आता है वो 140 लीटर का आता है। तो अलग-अलग प्रकार के फ्रीजर होते हैं, फ्रीज होते हैं, उनके अंदर वैक्सीन रखने के लिए क्या करते हैं, cold chain मेंटेन किया जाता है। अब देखिएगा तीसरा जो उपकरण है क्या है, डीप फ्रीजर। इसका उपयोग पोलियो वैक्सीन के भंडारण जिला लेवल पर आइस पैक के फ्रीजिंग के लिए किया जाता है। आइस पैक, आइस पैक क्या होता है बच्चों, जैसे मान लीजिए कि ये है अपने वैक्सीन बॉक्स है, इसके अंदर क्या रखेंगे, आइस पैक्स रखेंगे। इस प्रकार से पैक्स रखते हैं ना, आइस पैक्स, जिसके अंदर आप पानी भर देते हैं और उसको बर्फ बना देते हैं। तो एक तो क्या करते हैं, डीप फ्रीजर होते हैं, आइस पैक के फ्रीजिंग के लिए किया जाता है। साथ ही साथ में पोलियो वैक्सीन का भंडारण जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है, डीप फ्रीजर होता है ना, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि डीप फ्रीजर होता है वो कहाँ पे होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। इसमें पेटी का तापमान माइनस ट्वेंटी फाइव से लेकर के माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस होता है। इस प्रकार से डीप फ्रीजर होते हैं बच्चों, उनका टेम्परेचर के बारे में बात करें तो कितना होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री से माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस तक बना रहता है। ये भिन्न भिन्न आकारों में एवं मॉडलों में उपलब्ध होते हैं, ठीक है ना। अलग अलग प्रकार के फ्रिज देखने को मिलेंगे। अब उसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है एम एफ 314 लीटर है ना, उस प्रकार से अलग अलग है। ये है स्मॉल वाला होता है 72 लीटर का है। अलग अलग प्रकार के मार्केट के अंदर मिलते हैं, इससे कोई दिक-, ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है, एक बार देख लेना। ये है बच्चों, ये देखिएगा डीप फ्रीजर, इस प्रकार से ये इतना बड़े होते हैं और उसके बाद में अंदर वैक्सीन रखा जाता है, ठीक है, ये खुला हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रत्येक जिले में 2 से 5 की संख्या में लार्ज डीप फ्रीजर, प्रत्येक जिले के अंदर कितना, 2 से 5 लार्ज डीप फ्रीजर, और प्रत्येक पीएचसी पर एक स्मॉल डीप फ्रीजर का प्रावधान है, ठीक है ना। एक गवर्नमेंट की पॉलिसी है जिसके अंदर फ्रीजर कितना कितना होना चाहिए, ठीक है। तो 2 से 5 की संख्या में लार्ज और, अ, पीएचसी पे एक स्मॉल डीप फ्रीजर का रखने का प्रावधान है। जिला लेवल पर डीप फ्रीजर का उपयोग पोलियो वैक्सीन के भंडारण, आइस पैक तैयार करने में किया जाता है, जबकि पीएचसी पे केवल आइस पैक तैयार करने हेतु किया जाता है। पीएचसी पर वैक्सीन केवल आईएलआर में स्टोर की जाती है। बच्चों ध्यान रखना, कि ये पीएससी लेवल पे जो जो फ्रीजर तैयार किए जाते हैं वो किसके लिए किया जाता है? आइस पैक के लिए। डीप फ्रीजर है, उसका उपयोग तो पोलियो वैक्सीन के भंडारण और आइस पैक तैयार करने के लिए किया जाता है डीप फ्रीजर के अंदर। परंतु स्मॉल फ्रीजर है, सॉरी जो डीप फ्रीजर है वो पीएससी पे है, तो वो केवल किसके लिए करते हैं? आइस पैक के तैयार करने के लिए किया जाता है। हाँ खुला है, उसको चाबी आपके पास में नहीं है क्या? अच्छा ठीक है, करवा दूं। नहीं वो उसमें चाबी था। ठीक है, मेरा क्लास चल रहा है। ठीक ठीक, उसमें चाबी होगा, वो लगा के ले आओ। वैसे मेरे हिसाब से यही है, ठीक है। उसमें देखो, अरे पीछे वहां पे है, हाँ इसमें चाबी नहीं है, इन दोनों में से एक है, आप लगा के आओ ना एक बार। अब पीएससी पर केवल आइस पैक तैयार करने के लिए किया जाता है। पीएससी पर वैक्सीन केवल आईएलआर में स्टोर होता है, आइस लिंक्ड रेफ्रिजरेटर, ठीक है ना, आइस लाइन्ड रेफ्रिजरेटर होता है, है ना। आईएलआर का मतलब क्या हुआ? आइस लाइन रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर, ठीक है, उसमें स्टोरेज किया जाता है। तो पीएससी लेवल पे तो आईएलआर में किया जाता है, परंतु ये डीप फ्रीजर का यूज ओनली आइस पैक को तैयार करने के लिए किया जाता है। लार्ज डीप फ्रीजर में 60 और स्मॉल डीप फ्रीजर में 30 जमे हुए आइस पैक हमेशा रहने चाहिए। ये एक प्रोटोकॉल है कि आइस पैक है लार्ज के अंदर कितना कितना रहना चाहिए। उसके बाद में लिखा हुआ है आइस लाइन रेफ्रिजरेटर, इसका उपयोग जिला लेवल पर पोलियो वैक्सीन के अतिरिक्त अन्य सभी वैक्सीन के 3 महीनों तक और पीएससी लेवल पर पोलियो सहित सभी वैक्सीन 1 महीनों तक भंडारण हेतु किया जाता है। अब देखिएगा, उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं कौन सा इक्विपमेंट के बारे में। आईएलआर, आइस लाइन रेफ्रिजरेटर, ठीक है, ध्यान रखना, इसका उपयोग जिला लेवल पे किया जाता है। आईएलआर का उपयोग कहां होता है? जिला लेवल पे होता है। पोलियो वैक्सीन के अतिरिक्त अन्य सभी वैक्सीन के 3 महीनों तक, है ना, जो पोलियो वैक्सीन के अलावा अन्य सभी वैक्सीन 3 महीनों तक और जिला लेवल पे और पीएससी पे पोलियो सहित सभी वैक्सीन को 1 महीने तक रखने का प्रावधान है। इस प्रकार से किया जाता है। इसके भीतर का तापमान 2 डिग्री से लेकर के 8 डिग्री के बीच रहता है। ठंडी हवा को बेहतर ढंग से अंदर रिटर्न रखने के उद्देश्य से इनमें ढक्कन ऊपर की तरफ होता है। ठीक है बच्चों, ये है आईएलआर।
ये है I L R. तो इस प्रकार से आप हॉस्पिटल के अंदर देखोगे, ये आपके रेफ्रिजरेटर है, वो देखने को मिलेगा। ये निम्न आकारों और मॉडल के अंदर उपलब्ध होता है। I L R M के तीन सौ चार, I L R M के एक सौ चौवालीस, I L R S B C two hundred. तो इस प्रकार से अलग अलग इनकी साइज है, शेप है, इनके अंदर देखने को मिलते हैं। बड़े I L R की आपूर्ति जिला मुख्यालय और छोटे I L R की आपूर्ति पीएचसी मुख्यालय को की जाती है। तो I L R है वो बड़े जो है जिला मुख्यालय को और छोटे होते हैं वो पीएचसी मुख्यालय को की जाती है। आईएलआर में दो खंड पाए जाते हैं, एक तो होता है ऊपरी और एक होता है निचला, ठीक है ना। आईएलआर होते हैं उनके अंदर कितने खंड पाए जाते हैं? दो खंड पाए जाते हैं। आईएलआर का नीचा खंड सबसे ज्यादा ठंडा होता है, बॉटम वाला पार्ट होता है वो ठंडा होता है और ऊपरी खंड होता है कम ठंडा वाला होता है। अतः आईएलआर में टीकों का भंडारण हीट एंड फ्रीजिंग के प्रति संवेदनशील के क्रम में किया जाता है, जो कि निम्न प्रकार का है। अब इसमें यह बताया गया है कि जब वो आईएलआर है वो क्या है, बॉटम वाला पार्ट होता है, नीचे वाला पार्ट होता है, वो ठंडा ज्यादा होता है किसकी तुलना में, टॉप वाला पार्ट से। तो सबसे पहले ताप संवेदनशील जो घटते क्रम के अंदर रखते हैं, इसके अंदर बात करें कौन कौन से जो टीके हैं किस प्रकार से रखे जाते हैं। एक आईएलआर है, रेफ्रिजरेटर है, तो उसके अंदर टीकों को कैसे रखेंगे, क्या एक साथ सब रख देंगे? नहीं, उनको एक सीक्वेंस में रखा जाता है। जैसे से लिखा हुआ है बीसीजी पुनः संरचना के बाद, मतलब उनको क्या किया है, आप जानते हैं कि बीसीजी वैक्सीन होता है वो किस फॉर्म के अंदर आती है, पाउडर फॉर्म के अंदर आती है, पाउडर फॉर्म के अंदर आती है, पाउडर पाउडर फॉर्म के अंदर आती है। परंतु उसको क्या करते हैं, सॉल्यूशन के अंदर घोल घोलते हैं, सॉल्यूशन के अंदर घोलते हैं। कौन से सॉल्यूशन के अंदर घोलते हैं बच्चों? बीसीजी को घोलते हैं नॉर्मल सलाइन से, नॉर्मल सलाइन। तो नॉर्मल सलाइन से क्या करते हैं, घोलते हैं। तो ऐसी कंडीशन के अंदर जब दवाई घोलते हैं तो उसको बोलते हैं पुनः संरचना के बाहर। बीसीजी मतलब घोल दिया है। पहले तो क्या है, एक तो रखते हैं पाउडर वाला फॉर्म वाला, उसके बाद में जब यूज करना होता है तो उसको क्या करते हैं, डाइल्यूट करते हैं, उसको घोलते हैं। तो जो घुला हुआ है पाउडर फॉर्म को उसमें पानी डालकर लिक्विड बनाया है, सबसे अधिक ताप संवेदी होते हैं, सबसे अधिक ताप संवेदी होते हैं। घोला हुआ यदि हल्का सा टेम्परेचर के प्रति आएगा तो क्या करेंगे, वो नष्ट हो जाएगा। तो इसलिए सबसे बॉटम वाले पार्ट में क्या रखते हैं, बीसीजी वैक्सीन घुला हुआ रखना है। उसके बाद में क्या रखना है? पोलियो रखना है। यदि घुला हुआ नहीं है तो सबसे हीट के प्रति सेंसिटिव कौन सा होगा? पोलियो होगा। उसके बाद में मीजल्स पुनः सरसना के पहले और बाद में डीपीटी, और उसके बाद में पुनः सरसना से पहले, मतलब घुला हुआ नहीं है उससे पहले, है ना, तो वो बीसीजी रखेंगे। और सबसे लास्ट में क्या रखेंगे? टीटी का रखेंगे। तो इस प्रकार से, और उसके बाद में हेपेटाइटिस बी सबसे कम ताप संवेदी, ठीक है ना, तो इसके अंदर टेम्परेचर का कोई ज्यादा नहीं होता है। तो इस प्रकार से ज्यादा, जैसे लो टेम्परेचर, लो टेम्परेचर होगा, माइनस में होगा, तो सबसे पहले क्या है, ज्यादा हीट वाला, सॉरी ज्यादा ठंडा है उसके अंदर क्या रखेंगे? बीसीजी रखेंगे। उसके बाद में पोलियो रखेंगे, उसके बाद में खसरा रखेंगे, उसके बाद में डीपीटी रखेंगे, उसके बाद में बीसीजी रखेंगे। ये कौन सा बीसीजी है? ये पाउडर फॉर्म वाला है। क्या लिखा हुआ है? पुनः चरसना से पहले, मतलब घुला हुआ नहीं है, घुला हुआ है तो सबसे नीचे रखेंगे, बॉटम पार्ट में रखेंगे, ठंडा रहेगा नहीं तो हीट के प्रति सेंसिटिव होता है। और उसके बाद में टीटी और हेपेटाइटिस बी। अधिक ताप से होने वाली क्षति स्थायी होती है। यदि टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा का मतलब क्या हुआ, हीट ज्यादा है, कोल्ड नहीं हीट। ऐसी कंडीशन के अंदर क्या होगा, टीके पुनः ठंडा करके भी इस क्षति की पूर्ति नहीं की जा सकती है। मतलब एक बार हीट के प्रति आ गया, टेम्परेचर ज्यादा है, उसके संपर्क में आ गई तो क्या है, वैक्सीन खराब हो जाएगी। परशीतन के प्रति संवेदनशीलता घटते क्रम में, मतलब कि जो फ्रीजिंग वाली कंडीशन है, फ्रीज के अंदर रखते हैं, फ्रीज वाले कंपार्टमेंट के अंदर, तो हेपेटाइटिस बी रखना है पहले, उसके बाद में डीपीटी और टीटी। फ्रीजिंग से होने वाली क्षति स्थायी होती है और एक बार ठंड से जमने पर उपयुक्त टीके बेकार हो जाते हैं। मतलब आप जानते हैं कि फ्रीज के अंदर रखते हैं और वो जम गया तो भी क्या है, नष्ट हो जाएगी। तो इसलिए ज्यादा टेम्परेचर भी नहीं होना चाहिए, ज्यादा बर्फ के अंदर जमना भी नहीं चाहिए, एक उचित टेम्परेचर का होना जरूरी है। अतः वैक्सीन को नीचे से ऊपर की ओर निम्न प्रकार से रखते हैं। पहले बॉटम वाले पार्ट में पोलियो, उसके बाद में खसरा, उसके बाद में डीपीटी, उसके बाद में बीसीजी और सबसे लास्ट या ऊपर वाले पार्ट में हेपेटाइटिस बी रखेंगे। इस प्रकार से बच्चों उस आईएलआर है उसके अंदर वैक्सीनेशन रखा जाता है। उसके बाद में कोल्ड बॉक्स के बारे में बात करते हैं। आईएलआर के बारे में क्या डालो हेडिंग बच्चों, कोल्ड बॉक्स। कोल्ड बॉक्स का उपयोग मुख्य रूप से वैक्सीन के परिवहन के लिए किया जाता है। कोल्ड बॉक्स आता है वैक्सीन को परिवहन, मतलब उसमें पूरे बड़े-बड़े आईएलआर होते हैं, उसमें से जितना जरूरत है उसको निकाला और उसको ले जाने के लिए किया जाता है। किसके अंदर? कोल्ड बॉक्स के अंदर।
आपात स्थिति जैसे बिजली बंद होने पर या आईएलआर खराब होने पर इसका उपयोग वैक्सीन या फ्रो, फ्रोजन आइस पैक के भंडारण हेतु किया जाता है है ना, स्टोर करने के लिए किया जाता है। जब मान लीजिए कोई खराब हो गया, लाइट चली गई है, तो इसके अंदर क्या करते हैं, स्टोर करके रखा जाता है। कोल्ड बॉक्स होता है। ये है बच्चों कोल्ड बॉक्स। इस प्रकार से कोल्ड बॉक्स होते हैं, आइस पैक इसके अंदर स्टोरेज देते हैं और वैक्सीन इसके अंदर डाल देते हैं और इधर से उधर ले जाने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या होते हैं, हेल्पफुल होते हैं। कोल्ड बॉक्स उष्मारोधी होते हैं। एक बार भी न खोलने पर 43 डिग्री सेल्सियस के वातावरण वातावरणीय तापमान पर अपने आकार के अनुसार 90 घंटे से लेकर के 6 दिन तक तापमान को अपेक्षित 2 से 8 डिग्री सेल्सियस पर बनाए रखते हैं। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यदि एक बार नहीं खोलते हैं तो 2 से 8 डिग्री सेल्सियस पर 90 घंटे से लेकर के 6 दिन तक वो टेम्परेचर बना के रखता है। उष्मारोधी होते हैं। कितना इंपॉर्टेंट है बच्चों। उसके बाद में यहाँ पे अंदर में कुछ भी नहीं है। उसके बाद में नेक्स्ट है वैक्सीन कैरियर। ये है बच्चों वैक्सीन कैरियर। आपने देखा होगा कि एनएम लोग है जो यहाँ पे टीकाकरण करने जाते हैं, कंधे में टांग के जाते हैं, यही वैक्सीन कैरियर लेके जाते हैं। इस वैक्सीन कैरियर के अंदर क्या होता है, दोनों साइड में आइस पैक लगे हुए होते हैं। वैक्सीन कैरियर का उपयोग उप केंद्र, सब सेंटर या टीकाकरण सत्र द्वारा स्थलों पर वैक्सीन की छोटी मात्राएं जिसमें 16 से 20 वाइल को ले जाने के लिए किया जाता है। वैक्सीन कैरियर उष्मारोधी सामग्री के बने हुए होते हैं और ठंडा रखने के लिए इनके पार्श्वों में फॉर कंडीशनल आइस पैक रखे जाते हैं। मतलब ये वैक्सीन कैरियर वैक्सीन कैरियर है, बॉक्स है, उसके अंदर क्या करते हैं, चारों साइड से क्या रखते हैं, आइस पैक रखा जाता है। देखिएगा बच्चों, ये वैक्सीन कैरियर, इसके अंदर क्या करेंगे, एक तो यहाँ पे आइस पैक रखेंगे, एक यहाँ रखेंगे, एक यहाँ पे रखेंगे, एक ऊपर रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ इनके बीच में जो गैप है 16 से लेकर के 20 है, वो वैक्सीन वाइल है वो रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से यूज किया जाता है। दूसरा है आइस पैक के बारे में बात करते हैं। आइस पैक cold chain का मुख्य अंग होता है। इसका प्रयोग कोल्ड बॉक्स एवं वैक्सीन कैरियर में वैक्सीन कैरियर में बर्फ की इनर लाइनिंग तैयार करने हेतु किया जाता है। ये डीप फ्रीजर में माइनस पच्चीस से माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस तापमान पर बनाए जाते हैं। आइस पैक जिसमें बच्चों आप देखते हैं कि इस प्रकार से एक प्लास्टिक का बॉक्स होता है और उसके अंदर क्या भरा रहता है, पानी भरा रहता है और उसको क्या कर देते हैं, फ्रीजिंग करते हैं। कितने टेम्परेचर पे, माइनस पच्चीस से माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस पर। और किसके अंदर तैयार किए जाते हैं, मैंने बच्चों पहले भी बताया था कि डीप फ्रीजर के अंदर किया जाता है। तो इस प्रकार से बात करते हैं बच्चों कि आइस पैक का यूज किया जाता है। अब मैं आपको थोड़ी सी बात करें कि इसके अंदर सारांश के बारे में बात करें कि मैंने अभी आपको क्या पढ़ाया है। मैंने बच्चों आपको ये बताया है कि cold chain, देखिएगा थोड़ी सी आपको यहां से आपको हेल्प मिलेगी, जिसके अंदर cold chain के बारे में बात मैंने बताया। देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा कि a system of the storage and transportation of vaccine from the manufacture to vaccine site at the cold chain, है ना, एट the cold chain. एक cold chain के अंदर क्या होता है, ट्रांसपोर्ट करना, जहां से दवाई बनती है वहां से लेकर के स्टोरेज है, उनका ट्रांसपोर्टेशन है, और जहां दिया जाता है, जहां देना है, एक नॉर्मल टेम्परेचर, नॉर्मल टेम्परेचर बोल सकते हैं या लो टेम्परेचर बोलेंगे बच्चों, लो टेम्परेचर। देखो यहां क्या लिखा हुआ है, a system of the storage and transportation of vaccine from the factory manufacture to vaccine site, जहां देना है, टू लो टेम्परेचर। ध्यान रखना बच्चों, ये तीनों ही बातें आपको ध्यान रखना है, ये तीनों ही बातें बच्चों आपको ध्यान रखना है। क्या लिखा हुआ है, ए स्टोरेज करना है ट्रांसपोर्ट वैक्सीन में फैक्ट्री से लेकर के जहां देना है, जहां पे दिया जाएगा वहां तक, एट पर मतलब कहां पर, एट पर मतलब लो टेम्परेचर, मतलब कम टेम्परेचर होना चाहिए, ज्यादा होगा तो हीट ज्यादा होगी और क्या होगा, वैक्सीन डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा है cold chain इक्विपमेंट के अंदर बात करते हैं वॉक इन कोल्ड रूम, जो बड़े बड़े रूम होते हैं, use the regional level of the store of the vaccine, regional level पे होते हैं। और रीजनल लेवल पे कितने जिले के बारे में बात किया था, चार से पांच डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पे सप्लाई होगी वॉक इन रूम के अंदर। पहले उससे पहले मैंने वहां पे बताया था वॉक इन फ्रीजर, बड़े बड़े फ्रिज होते हैं, है ना, जो स्टेट लेवल पे तैयार किए जाते हैं। दूसरा है डीप फ्रीजर, जिसके अंदर बच्चों है 300 लीटर का है, जिसमें डीप फ्रीजर बोल सकते हैं या I L R ice line refrigerator होते हैं। स्टोर ओपीवी और measles at the district level पे, ध्यान रखना है बच्चों, ओपीवी और मीजल्स वैक्सीन है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तैयार करते हैं। किसके अंदर रखेंगे, डीप फ्रीजर के अंदर। कितने लीटर का आता है, 300 लीटर का आता है। उसके बाद में स्मॉल डीप फ्रीजर होता है बच्चों, जिसके अंदर 140 लीटर का आता है। Store vaccine at the PHC, urban family planning centre, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है वो आ, कौन सा होगा, डीप फ्रीजर होगा, किन, कितने लीटर का होगा, 300 लीटर का होगा। और दूसरी बात करते हैं पीएचसी या अर्बन फैमिली प्लानिंग वाले सेंटर होते हैं, वहां पे स्मॉल डीप फ्रीजर होते हैं, आईएलआर होते हैं, कितना लीटर का होता है, 140 लीटर का होता है।
नेक्स्ट बात करते हैं वैक्सीन कैरियर, जिसमें use of the 16 to 20 vial of vaccine which is the for fully frozen ice pack. एक इस प्रकार से वैक्सीन कैरियर होता है, चारों साइड से क्या है आइस पैक लगे हुए रहते हैं, जिसके अंदर बच्चों 16 से 20 वाइल रखा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं डे कैरियर, जिसके अंतर्गत आपने देखा होगा कि जो एएनएम है सब सेंटर पे जो घर घर जाके देती है, मतलब छह से आठ जो वाइल है वो खत्म होती है तो इतनी वैक्सीन लेके जाते हैं। Use of the carry six to eight vial of the vaccine which have to two fully frozen ice pack. अब वैक्सीन सॉरी डे कैरियर होता है जिसके अंदर इस प्रकार से डे कैरियर होगा, दोनों साइड से क्या होगा आइस पैक होगा और यहाँ पे छह से आठ वैक्सीन है वाइल है वैक्सीन वाइल है वो रख करके लेके जाएँगे, ठीक है, ज्यादा की जरूरत नहीं होती है। तो आज के बच्चों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि cold chain क्या है, cold chain क्या है, उसके कौन-कौन से इक्विपमेंट होते हैं, किस प्रकार से उस cold chain के अंदर जो इक्विपमेंट है उनके अंदर कौन सा वैक्सीन डीप फ्रीजर में कौन सा रखेंगे, कोल्ड कंपार्टमेंट में कौन सा रखेंगे, फ्रीजर के अंदर क्यों नहीं रखते हैं, क्यों इस प्रकार से रखे जाते हैं, या क्या-क्या इसका यूजेज होता है, जो स्टेट लेवल पे, अर्बन लेवल पे, रीजनल लेवल पे, पीएचसी पे, सीएचसी पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो यूज किए जाते हैं उनके बारे में बात किए। आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।